नमस्कार Dustt Fragrance यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। और आज हम एक नई लोकेशन पे और एक नए फार्म के इंटरव्यू के साथ आप लोगों के सामने कुछ नए घोड़े और कुछ नए अश्वपालक के वीडियो के साथ आ रहे हैं। सो हम जानते हैं हमारे सामने जो फ्रेम में शख्स हैं उनके बारे में उनका परिचय और वो कहाँ से हैं। सर बताएँ प्लीज़ एक बार आपका परिचय और आप कहाँ से हैं।
सभी दर्शकों को जय माता जी की।
जी।
मेरा नाम गोविंद सिंह शेखावत है।
हम्म
मैं हुडील नागौर का रहने वाला हूँ।
हम्म
हमने यहाँ पे अभी सात आठ महीने पहले नया फार्म किया है स्टार्ट ब्रीडिंग के लिए।
हम्म हम्म
अपने पास मारवाड़ी घोड़े हैं सारे।
हम्म
और ये लोकेशन है जयपुर से लगभग सत्तर किलोमीटर के आसपास है।
हम्म
ये सवाई माधोपुर ज़िला लगता है यहाँ पे।
ओके।
और दतुली गांव है जो मोरल डैम है हमारे पास में।
हम्म हम्म
मोरल डैम लगता है इधर। और अभी सात आठ महीने पहले ही हमने फार्म स्टार्ट किया था। वैसे तो ये जगह है विक्रम सिंह जी रजावत है एक हमारे पार्टनर है जो, उनकी कृपा से आज हमने इतना बड़ा फार्म कर लिया है।
हम्म हम्म स्टेप उठाया है ठीक है। तो विक्रम सिंह जी जो हैं वो कहाँ से हैं? उनका क्या परिचय है थोड़ा सा बताएँ।
विक्रम सिंह जी रजावत साहब है जो इटली में रहते हैं और इनके मतलब पुश्तैनी घर है यहाँ पे, मतलब इनको उन्हीं उन्हीं की ज़मीन है और उन्हीं की ज़मीन पे हमने ये सब कुछ किया है।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने भी हमारे को काफ़ी मतलब मदद की है ये फार्म करने के लिए।
ओके ओके ओके। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपको कितना समय हो गया घोड़ों में?
मेरे को सर अभी सात आठ साल हो गए घोड़ों के अंदर।
अच्छा अच्छा अच्छा।
पहले हमारे घर पे भी हमने काफ़ी घोड़ियाँ रखी है, मतलब पुश्तैनी काम है हमारा घोड़ों का, इसलिए वहीं से घर से ही घोड़ों का शौक़ लगा और फिर थोड़ा बहुत सीखा राइडिंग और घोड़ों में कई जगह जॉब भी की है मैंने और ट्रेनर के तौर पे भी काम किया है कई जगह पे।
हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। जैसे मेनली कोई ज़्यादातर लोग जानते हो कहाँ पे आपने जैसे काम किया है मेन आप जिसके बारे में बताना चाहते हैं?
जैसे मैंने देहरादून, ये राजसमंद, ये राइडिंग स्कूल के अंदर भी किया है और ब्रीडिंग वालों के पास भी किया है।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। अच्छा राजस्थान पर राजस्थान पोलो क्लब में भी आपने शायद शायद क्या काम किया है?
हाँ हाँ जी सर, राजस्थान पोलो क्लब में भी दो तीन महीने काम किया है।
हम्म हम्म हम्म।
और शुरू में है मैंने अपने जो राइडिंग है वो हमारे गांव के पास में ही है, बानूड़ा, वहीं से सीखी है और वहीं हमारे कोच साहब हैं।
वेरी नाइस हम्म हम्म। हम्म। हाँ जी हाँ जी। जी। हम्म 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 हम्म। तो अभी बात करते हैं अपने पास अभी जो ये फार्म है इस फार्म ये भी अंडर अंडर कंस्ट्रक्शन है मतलब है ना?
हाँ हाँ जी, अभी बन ही रहा है।
अभी बन ही रहा है फार्म। तो लगभग कितने दिन में ये काम कितने दिन हो गए चलते हुए और कब तक पूरा हो जाएगा ये?
लगभग सात महीने हो गए कंस्ट्रक्शन चलते हुए और अभी दो महीने का काम और बाकी है।
हम्म। दो महीने
लगभग दो या ढाई महीने में पूरा हो जाएगा।
अच्छा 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 अच्छा। तो यहाँ पे स्टेइंग की और घोड़ों को रखने की व्यवस्था, गायों को रखने की व्यवस्था पूरी सब सब पूरा पक्का कंस्ट्रक्शन है यहाँ पे।
जी जी जी, सब कुछ डेयरी पूरा पक्का कंस्ट्रक्शन है। घोड़ों के लिए सबके लिए अलग अलग रूम बनाए हुए हैं और गायों के लिए भी काफ़ा काफ़ी बड़ा पोर्शन है और गायों का हमारा डेयरी करने का भी विचार है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म।
तो अभी तो है दस पंद्रह गाय है अपने पास, उन्हीं से आगे करके बढ़ाएँगे।
तो ये लगभग कितने अभी घोड़े हैं अपने पास हैं और कौन सी नस्ल के हैं?
अभी अपने पास ग्यारह घोड़े हैं और अपने पास लगभग सभी लाइन के घोड़े हैं, मतलब मारवाड़ी नस्ल ही है अपने पास।
हम्म हम्म। मारवाड़ी नस्ली है मतलब है ना? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। तो बताएँ थोड़ा सा एक एक के बारे में जो हम जो अभी हम स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो बच्चे आपके पास हैं, छोटे बच्चे हैं आपके पास, कितने बच्चे हैं और उनके बारे में थोड़ा सा डिटेल बताएँ एक बार।
जी, वैसे अपने पास चार बच्चे हैं छोटे और ये जो स्क्रीन पे आपके दिखाई दे रहा है ये बच्चा है, इसका नाम रफ्तार है और अभी हमने ये भंवरतला से लिया है, भंवरतला गढ़ से लिया है और ये सप्तास का पोता है और ये राजा का बेटा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। भंवरथला गढ़ से। हम्म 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 हम्म।
भंवरतला के अंदर है एक राजा स्टेलियन, उसका बेटा है और हाँ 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 सप्तास का।
जी जी। सुरंग कलर का घोड़ा है और वो सप्ताश का है। तो उसी का ये बच्चा है।
जी।
अच्छा अच्छा। और डैम साइड से? मतलब इसकी मदर साइड से ये शायद काली घोड़ी का है ना?
हाँ, तूफान लाइन से है मेदर साइड से।
हाँ मैंने बचपन में भी शूट किया था इसको, बचपन में भी इसको देखा था मैंने।
हाँ हाँ तूफान लाइन से है, तूफान लाइन की घोड़ी है वो।
और वो तूफान लाइन की घोड़ी है। हम्म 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 सो अभी आ, हम बात करते हैं दो, बाकी दो ये जो जो फिलीज हैं आपके पास, बछेरियाँ हैं, इनके बारे में थोड़ा बताएँ।
अच्छा। जी, ये दोनों हमने ठिकरिया से खरीदी है, ठिकरिया से परचेज की थी बंटी बना के पास से।
हम्म हम्म। जी जी।
और ये दोनों ही बच्चियाँ द सम्राट पिपाड़ा उनकी बच्चियाँ हैं।
हम्म हम्म हम्म। ओके ओके ठीक है, या हितेंद्र सिंह राठौड़ दिव्य दिव्यकरण स्टड फार्म से खरीदी।
जी जी जी। दिव्यकरण स्टेट फार्म से ही हमने खरीदी है।
Okay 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 okay. So ये कितना समय हो गया इन बच्चियों को अपने पास आए हैं लगभग अभी?
अपने पास लगभग पाँच महीने हो गए इन बच्चियों का आए हुए।
हम्म हम्म हम्म। तो इसमें से जो ये कुमेत वाली जो हम स्क्रीन पे देख रहे हैं उसका थोड़ा सा डिटेल बताएँ।
और
कुमेत जो बच्ची है उसका डिटेल थोड़ा सा।
हाँ, ये कुमेद वाले बच्चे भी वहीं से लिए ठिकरिया से और हितेंद्र सिंह जैसे दिव्यकरण स्टेट फार्म से।
हम्म हम्म। हम्म तो इसकी माँ और बाप के बारे में थोड़ा बताएँ।
और बाप तो इसका वही है सम्राट द पिपाड़ा,
हम्म हम्म हम्म। और माँ उन्हीं के पास है, दिव्यकरण दिव्यकरण वालों के पास।
माँ उन्हीं के पास है, दिव्यकरण वालों के पास ही है माँ।
Okay okay okay. और जो ब्लैक वाली है वो भी सम्राट पिपाड़ा।
जो ब्लैक वाली, हाँ उनके पास है एक नयनतारा घोड़ी जो उन्होंने बानूड़ा की है, वो वैसे तो बानूड़ा से परचेज की थी और वही है उनके, मतलब काफ़ी पीढ़ियों से वो चलती आ रही है घोड़ी और उसी की बेटी है वो नयनतारा और उसी की बेटी ये है जो ब्लैक वाली।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा तो जैसा कि मैंने सुना है ये लगभग पांच पीढ़ियों से इस घोड़ी को आप को देख रहे हो आप।
पांच पीढ़ियों से ये चलते आ रही है, उसी की बच्ची है नयनतारा।
जी जी जी।
तो अभी हम बात करते हैं इनकी दोनों की एज की तो थोड़ा सा एज के बारे में बताएँ इनके।
जी इनके एज में ज़्यादा कोई डिफरेंट नहीं है। वैसे तो ये ब्लैक वाली बच्ची है जो चौदह महीने के आसपास है और जो ये कुमेत बच्ची है तेरह महीने की है।
हम्म हम्म। तेरह महीने की है अच्छा अच्छा एक महीने का डिफरेंस है दोनों में।
जी।
अच्छा तो अभी हम बात करते हैं हमारे पास एक ये ब्लैक वाली घोड़ी देख रहे हैं हम इसके बारे में थोड़ा बताएँ। हेतल के बारे में।
अच्छा।
हम्म हम्म
ये भी हमने जयपुर से परचेज की थी।
हम्म
सूर्य जी शर्मा नाम से है जयपुर के अंदर, उनसे ली थी अभी।
हम्म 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 जी।
हमने ली थी जब ये प्रेग्नेंट थी सात महीने का, इसका मिस कैरेज की वजह से बच्चे थे।
हम्म हम्म। अच्छा मिसकैरेज हो गया।
हाँ।
थोड़ा बताएँ इसके मिसकैरेज के बारे में क्यों कारण क्या रहा कैसा रहा और फिर क्या मतलब इसके जो बाहर निकल के आया वो क्या था?
हम्म। जैसे हमने सात और सात महीने की प्रेग्नेंट ली थी तो मतलब दो महीने बाद में ही इसका मिसकैरेज हुआ।
हम्म हम्म। अच्छा तो pre mature delivery I think हो गई है ना?
हाँ हाँ इसके वैसे तो डॉक्टर से राय ली थी हमने तो डॉक्टर साहब का कहना था कि डबल बच्चे होने के कारण इन्होंने फेंक दिए, उसके डबल बच्चे थे।
हम्म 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 अच्छा।
हाँ।
जो मतलब मतलब अंदर ट्विंस थे जोड़ा था अंदर।
हाँ ट्विंस थे, ट्विंस।
अच्छा और दोनों फीमेल थी कि मेल फीमेल थे?
दोनों फीमेल ही थी, कुमेत कलर की, पूरा पट्टा था माथे पे।
ओह वेरी नाइस वैसे तो बोलते हैं कि जो जोड़ा होता है एक साथ वो ज़्यादा बचते नहीं है लेकिन बहुत लोगों ने मतलब ऐसे हैं मतलब ऑब्स्टिकल्स भी हैं इसमें कि सॉरी इसमें मतलब अपवाद भी हैं कि कई लोगों ने जान बचाई भी है उन वो मतलब वो डिलीवरी डिलीवरी भी हुई है यानी कि बच्चे डिलीवर भी हुए हैं जान भी बचाई है।
हाँ। हाँ हाँ।
बट ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि आपके पास दो फीमेल एक साथ आने वाली थी दो फिलीज बट भाग्य से अधिक कभी किसी को कुछ नहीं मिलता।
सही है।
सो, चलो अच्छा है। और किस घोड़े से ये कवर्ड थी उस समय?
ये कोई किंग नाम का घोड़ा था, उससे कवर थी।
ओके। कौन सी लाइन से? कहाँ पे था?
लाइन का तो उसका इतना पता नहीं है, लेकिन वो किंग घोड़ा था, हमने तो इतना ही पूछा था भाई किंग घोड़े से, उसे लाइन के हिसाब से नहीं, हमें तो पसंद आई थी उस हिसाब से लेके आए थे उसको तो।
हम्म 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 हम्म। Okay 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 very nice. So अभी एक लगभग एज की कित, कितनी एज की हो गई ये घोड़ी है
ये घोड़ी लगभग सात ईयर की हो गई अभी।
सात साल की हो गई। अभी कवर है किसी से खाली है?
नहीं अभी खाली है, अब कवर करवाएंगे अभी।
तो क्या मा क्या प्लान है इसको? मतलब किससे कवर करवाने वाले हैं?
अभी तो कुछ सोचा नहीं है इसका प्लान, लेकिन देखेंगे कोई अच्छा घोड़ा हो आसपास में तो उससे कवर करवाएंगे।
ओके ओके तो you are searching for मतलब आप ढूंढ रहे हैं कोई अच्छा घोड़ा कोई दिमाग में आ नहीं रहा है आपके।
हाँ।
हम्म हम्म हम्म। तो अभी नेक्स्ट वाली जो घोड़ी हम देख रहे हैं ग्रे आपके पास एक घोड़ी है। इवन आपके पास दो ग्रे घोड़ियाँ हैं। सो एक बड़ी ग्रे वाली के बारे में थोड़ा बताएँ आप। जो जो ग्रे हैं बड़ी वाली आपके पास उसके बारे में थोड़ा डिटेल बताएँ।
जी। हम्म हम्म। जी जो हमारे गांव के पास में बानोड़ा गांव, तो मतलब हमारे काकसा के लड़के हैं, उनसे ये घोड़ी लेके आए थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
ये घोड़ी महले घोड़ा था कोई माउंट आबू से करके उनके पास, जो उसके मतलब देहांत हो गया चार पाँच साल पहले, उस घोड़े की बच्ची है महले।
हम्म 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 हम्म। माल्या हम्म हम्म हम्म।
और वहीं से हम लेके आए थे और अभी अपन रख रहे हैं इसको।
हम्म हम्म। और कितने एज की लगभग होगी होगी ये?
ये नाइन ईयर की होगी।
अच्छा नौ साल की हो गई है।
हम्म।
इसकी हाइट के बारे में बात करें तो अगर।
इसकी हाइट सिक्सटी टू है।
और कवर है अभी किसी से ये? मतलब सुपर है घोड़ी?
हाँ सुपर है घोड़ी।
कौन से घोड़े से?
अभी है ये उदयपुर पैलेस लाइन का घोड़ा है।
ओके ओके उसी से ओके ओके।
उससे।
और दूसरी जो संजाब दूसरी जो आपके पास ग्रे कलर की घोड़ी है उसके बारे में बताएँ। संजाब कलर बोलते हैं शायद इसको।
हाँ संजाब। हाँ वहीं वो भी हम सीकर से ही लेके आए थे, क्योंकि ऐसे संजाब घोड़ियाँ सीकर के साइड में ज़्यादा होती है तो उसी से कवर्ड साइड से हम इसी को लाए थे।
हम्म हम्म इसकी हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और ये तो अभी नुकरे से ही कवर्ड है, लेकिन आगे चल के हम इसको भी मारवाड़ी घोड़ा ही कवर कराएँगे, क्योंकि संजाब भी मारवाड़ी से ही निकली हुई है।
ओके। मारवाड़ी घोड़ा ही दिखाने वाला। हम्म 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 हम्म। तो ये इसकी लगभग एज क्या है?
इसकी एज है लगभग सिक्स ईयर।
हम्म काफ़ी अच्छी कंफर्मेशन है इस घोड़ी की, इसकी नेक और इसकी अगर आँखों के बारे में देखे, बात की जाए, देखा जाए नेक के बारे में, बॉडी स्ट्रक्चर, कलर के बारे में, काफ़ी अच्छा कंफर्मेशन है इस घोड़ी का। मतलब इस तरह की घोड़ियाँ काफ़ी, दोनों ही दोनों ही जो आपकी ये घोड़ियाँ हैं, जो ग्रे हैं, काफ़ी काफ़ी कमाल की हैं, जो संजाब भी कह सकते हैं जिनको। काफ़ी सुंदर ब्यूटी जो है वो जो मारवाड़ी घोड़ों के बारे में समझते हैं जो लोग, वो वाकई देख के इस चीज़ को समझ पाएँगे कि वाकई बहुत खूबसूरत ये और, और मतलब ओवरऑल कलेक्शन ही आपका बहुत खूबसूरत है। और जिसने भी ये कलेक्शन किया है वो I think उनको समझ है इन चीज़ों की, तो इसीलिए उन्होंने किया। तो कौन है बेसिकली आपके साथ पार्टनर और कौन है आपके आपके?
जी, हमारे पार्टनर हैं एक तो विक्रम सिंह जी रजावत साहब और एक राघवेंद्र सिंह जी शेखावत नाथावत।
हम्म हम्म। राघवेंद्र सिंह शेख नाथावत, अच्छा अच्छा अच्छा, वो आपके पार्टनर हैं।
हाँ।
हाँ तो कल
हाँ तो हम तीनों ने मिलके ही इन सब का कलेक्शन किया था।
अच्छा तीनों का ही मतलब वो है सोच समझ है।
सोच समझ के और कलेक्शन किया था और ऊपर वाले की भगवान की कृपा है जो इतना अच्छा कलेक्शन मिला हमारे को, जो फ़र्स्ट टाइम के अंदर ओपनिंग के टाइम पे इतना अच्छा कलेक्शन हो गया।
ओके। हम्म हम्म हम्म। जी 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 जी। हम्म हम्म हम्म। नहीं वाकई तारीफ़ काबिल कलेक्शन है। और इवन जो आपका कंस्ट्रक्शन जो ये आपने फार्म जो बिल्ड किया है वो भी बहुत ही खूबसूरत और अच्छा दिमाग से आपने प्लान किया है कि आपने पैडक्स बनाए, पैडक के पीछे की तरफ आपका आपके दरवाजे हैं जहाँ से इस तरह से आपने पैडक बनाए हैं। और पैडक की साइज़ भी के बारे में भी अगर बात करते हैं अपन तो कितने क्या साइज़ है पैडक की?
इसकी साइज़ पंद्रह बाई बीस की है।
पंद्रह बाई बीस के लिए मतलब बहुत ही अच्छा साइज़ है कि एक, एक घोड़े के लिए काफ़ी इनफ साइज़ होता है।
हाँ।
और पीछे की तरफ आपने सबके दरवाजे रखा है जहाँ से कि घोड़ा बाहर निकल के खुले बाहर के खुले पैडक में भी जा सकता है।
जी।
सो ये काफ़ी अच्छा है और ये प्लान जो है, जिसका भी प्लान है बहुत ही तारीफ़ काबिल है। और आपका जो मेन जो एंट्रेंस है, दरवाज़ा है, वो भी काफ़ी खूबसूरत प्लान कर रहे हैं आप लोग, बना रहे हैं उसको भी काफ़ी अच्छा। और होपफुली हम जब ये फाइनली बन जाएगा तो एक बार दोबारा फिर से एक वीडियो करेंगे और डेफिनेटली दोबारा से घोड़ों को बहुत अच्छे से दिखाया जाएगा।
जी जी ज़रूर। ज़रूर ज़रूर।
और आई थिंक आप अभी और घोड़े लेने की प्लानिंग कर रहे हैं अभी आई थिंक.
हाँ अभी और घोड़े लेने की प्लानिंग है हमारी।
हम्म हम्म। जी जी जी।
जो भी अच्छा कलेक्शन हो गया हम ले रहे हैं।
हम्म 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 हम्म।
मतलब जो हमारे को अच्छा लगा पसंद आया।
तो लगभग कितने ट्वेंटी फाइव घोड़े बीस बीस पच्चीस घोड़े रखने का प्लान है?
जी ट्वेंटी फाइव घोड़े रखने का प्लान है और पचास साठ गाय रखने का प्लान है।
हम्म very nice very okay okay okay. और जो भी आ, कोई भी आपसे बात करना चाहे घोड़े को ख़रीदने के बारे में या कुछ अपना कोई घोड़ा देने के बारे में या फार्म के फार्म पे विजिट करने के बारे में तो आप आपसे बात कर सकता है वो।
जी जी बिल्कुल।
Okay okay okay. So thank you so much Dustt Fragrance YouTube channel को आपका अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you sir.